हाई अब्रिवान मैं आज फ्रस्टाइम बलग बना रहा हूँ वाज मैं जा रहा हूँ मेरे गाउं के सामने एक पहाड है पहाड के पीछे एक मंदिर है उस मंदिर को आप लोग को दिखाएंगे कितना खरब रस्ता है हम लोग अभी जा रहे हैं देख सकते हैं यहां पर कैसा रास्ता है कि इस पत्थर को देख सकते हैं कितना मिट्टी के उपर खड़ा है पुरा मिट्टी का उपर खड़ा है कितने साल से है हमको भी पता नहीं है यहां पर देखिए पुरा चट्टन है इस चट्टन में पुजा होता है तिकिए यहां पर हर रव घ्यार को पुजा होता है गौमता का चरंदुली है ज़े तो देखिए हसपसका ना-जॉल कितना खूब श़ूरत दिक रहा है मेद इहां ए पर अक तलाव है कि मचली ने नहीं है今 साइट में आभी रवगो ही और यहाँ पर भी एक तला रहे है अभी क्या कर रहे हैं चलिए चलते हैं काली मंदिर की तरफ यहाँ पर देख सकते हो कितना खतरनाक रस्ता है यहाँ आने से मोन हलका हो जाता है इनों ने रस्ता देखा हुआ है यहाँ बढ़ा बड़ा खाई है देख सकते हो बहुत सब्धन से अम लोग को चलुकरा ना आते हैं और आप लोग को चलते आप लोग को देखाने के लिए हम आये हैं यहां पर दिखिए कोई कोई आते हैं यहां पर जगिन करने के लिए आमका पेड़ दिखिए कितना अच्छा दिख रहा है यह यह रहा मंदिर हम मंदिर पहुच चुके है तो देख सकते हो यह रहा काली पहाड काली मंदिर यहां पर किस तरह से डिजाइन बना हुआ है मासितोला का तो देख सकते हो कितना जबजस्त मुर्ती है बहुत बड़ा है यह पर जो ठाकूर है मा काली के साथ में बात किया है देख सकते हो अभी इस दुनिया में नहीं है मगर इसका मुर्त बना दिया है देख सकते हो बजरंग बली का मंदिर है मुरत है कितना बड़ा है देखी कितना बड़ा है कितना खुबसुरत है बनाने बले ने क्या सोच के बनाया देखी बैस अब उस तरब चलते है वहाँ पर देखीए एक स्विवलिंग है कितना बड़ा है देखी बहुत गजब का है देखीए हर संबार को यहाँ पूजा होता है यह चट्टन को काट के बनाया है यह सिबले में देखिए यह रहा काली मंदिर यहाँ पर तला लगा रहता है पहले यह मंदिर हुआ था बाद में वो सब हुआ है तो देखिए किस तरह बनाया है अबी तो तला है ना यहांपर हम अन्दर नहीं घुस पाइंगे तो देख सकते हैं, चारों तरप को न जारा यहांपर भी तला है यहांसे मंदिर मूरत नहीं दीखेगा अंदर जाने से दिखता अगर अभी तो अंदर नहीं जापाइंगे चलिए एक बहुत खतरना के जगा है यहाँ पर सिविलिंग है तो चलिए चलते है अब लोग दिखाएंगे देखिए सिविलिंग गुफा टाइप का है देखिए तला लगा हुआ है तो बहर से अब लोग दिखाएंगे जितना होसा के हम दिखाने की कसिस कर रहे हैं तो देखिए क्या निजा रहा है गजब दिख रहा है देखिए कि इसे सिविलि बना हुआ है पर देख सकते हो यहाँ पर भी एक सिविलिंग है देखिए यह फोटिक पथर से बना हुआ है देखिए देख सकते हो जिधार आप लोग को नजर जाएगा तो मंदिर ही मंदिर है देखिए यहाँ पर भी मंदिर है यहाँ पर भी मंदिर है इधर भी मंदिर है देख सकते हो यहाँ पर रंगो है और इधर मंदिर है इतना अच्छा नजारा है यहां आने से मन संत हो जाता है बहुत अनंद मिलता है यहां घुमने आने से कोई भी टेंशन नहीं रहता है यहां पर इट गुटी बाली और भी कुछ है और भी कुछ बनेगा तो बाद में हम दिखाएंगे अभी बनने वाला है था हमको तो मालूम नहीं आँ क्या बनेगा थे हो चोटा-चोटा सिबलिंग है यहां इक मुरत है देख सकते हो यहां पर तला लगा हुआ है जाने अंदर जाने का इजाजत नहीं है फिर भी हम दिखारने की कसिस कर रहे है आप लोग को तो देख सकते हो मादुर्गा का मंदिर है मादुर्गा का मुरत है यहाँ पे ढ़ल नगरा भी रखा हुआ है देख सकती हो क्या गजब का मुरुत बनाया अब चलिए चलिए है घर की तरफ अभी सुरज भी ढोल गया और साम भी हो गया जाने का तो मन नहीं कर रहा है कमेंट बक्स में बताना और नहीं हो तो चनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकोन को भी पिरस कर देना ताकि जब भी हम नहीं नहीं वीडियो अपलोड को रहा है आप लोग का पस्तुरोंत पहुच जाए यहाँ पर ही हम खतम करना चाते हैं मिलते हैं किसी आदार्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार